हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jamia millia islamia के जो है स्पॉट रजिस्ट्रेशंस के बारे में बात करने वाले हैं। स्पॉट रजिस्ट्रेशन होता क्या है, किस तरीके से जो है स्पॉट रजिस्ट्रेशन में एडमिशन मिलता है और कब स्पॉट एडमिशन्स का ऑप्शन आता है, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। स्पॉट एडमिशन देखिए किन बच्चों के लिए होता है। अगर आपने इसमें मैं बात करने वाला हूँ, पहले स्कूल का बात करने वाला हूँ, फिर बाकी यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस टेस्ट के बारे में भी बात करेंगे, उसमें भी स्पॉट रजिस्ट्रेशन। अब स्पॉट रजिस्ट्रेशन जो होता है वो होता है चार से जब पाँच लिस्ट Jamia millia islamia किसी भी टेस्ट के रिलीज़ कर देता है तो उसके बाद स्पॉट एडमिशन होते हैं। स्पॉट एडमिशन में क्या होता है, जस्ट आपको जो है पार्टिसिपेट करना होता है। स्पॉट एडमिशन के लिए आपको अपने आप को रजिस्टर करना पड़ता है। अगर आपका मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल है तो आपका स्पॉट एडमिशन में डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है, पर कंडीशन यही है कि आपने एंट्रेंस टेस्ट दिया होना चाहिए। तो जैसे कि स्पॉट एडमिशन्स का क्या होता है कि बच्चे वेट नहीं करते लास्ट तक, उन्हें लगता है कि अब तो रिजल्ट्स आ गए, दो तीन लिस्ट आ गई हैं, अब नाम नहीं आया है तो आगे नाम आने के चांसेस नहीं है। पर ऐसा नहीं होता है, आप लास्ट तक वेट करें तो कहीं ना कहीं अगर आपके एक अच्छे मार्क्स हैं, आपके ज़्यादा मार्क्स कम नहीं है, तो स्पॉट एडमिशन में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है एडमिशन लेने की। बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता है और जब स्पॉट एडमिशन्स के नोटिस आ जाते हैं, निकल जाते हैं और तब बच्चों को पता चलता है। तो जो भी बच्चे 2022 का एंट्रेंस टेस्ट दे रहे हैं, आपको इन बातों का ध्यान रखना है, पूरा अपडेट रहना है। स्पॉट रजिस्ट्रेशन से लेकर कैसे करना होता है सब आपको वीडियो बना के अपडेट किया जाएगा ताकि आपका एडमिशन्स हो सके। और यूजी और पीजी कोर्स में अगर हम बात करें तो कई कोर्सेज यूजी और पीजी के ऐसे हैं जिसमें आपने उस कोर्स का एंट्रेंस टेस्ट नहीं भी दिया हो तब भी आप एडमिशन्स ले सकते हैं। और इस बार तो बहुत सारे कोर्सेज में एडमिशन्स आया था जिसमें आपने एंट्रेंस टेस्ट नहीं भी दिया हो और उसके बाद भी और कोर्सेज में स्पॉट रजिस्ट्रेशन आया था, जैसे B B A, B A political science, तो बहुत सारे बच्चों को इस बार पता ही नहीं चला था। मैंने आपको अपडेट किया था लेकिन बच्चों को, बहुत सारे बच्चों को बाद में पता चला क्योंकि बच्चों ने वीडियोज़ को नहीं देखा था, ना ही Jamia millia islamia की साइट से अपडेट रहे थे। कुछ भी अपडेट होगा आपको वीडियो बना के एक एक इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, तो इसलिए मैं आपको पहले ही रिमाइंड करा दूं कि स्पॉट रजिस्ट्रेशन ज़्यादातर कोर्सेज में होते हैं, स्कूल में भी होता है, क्लास सिक्स का, नाइन्थ का, इलेवेंथ का, और UG course, B B A, B A political science, B A Sanskrit, अगर हम देखें बहुत सारे बी एच एम जो है, बी एस सी, बहुत सारे कोर्सेज में, ऐसी एम ए, एम एस सी, बाकी जो भी कुछ होगा अपडेट आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म कर ही दिया जाएगा। ये मैं आपको नोटिस दिखा दूँ, 2021 में देखिए कब स्पॉट रजिस्ट्रेशन हुए थे, एकदम लास्ट में, और एडमिशन तो पहले ही क्लोज हो गए थे। तो यहाँ पे आप जो है देख सकते हैं स्पॉट रजिस्ट्रेशन लास्ट में होता है, तो आपको लास्ट तक एटलीस्ट वेट करना पड़ेगा। ठीक है, thank you.